तो ये बात है परसो शाम की पूरियत के मारे मैं इंटरनेट पर वीडियो देखने बैठाई था कि तभी अचानक मुझे ये वीडियो देखी अबे तु खुद सुबा दस बजे पैदा हुए और यहाँ पे बच्चे करने की बाते कर रहा है ये वीडियो देखते ही आवर्ज लाइक ई तो हमरे लिए कोचान! कोचान! और बस है निकर ले हम को देख में फटिगा बदाम तो लेतो मती रिकॉर्ड करो अब देखते है? यह अधारे हो जिस को थृओ को सा? काचा बादम खालो काचा बादम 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 काचा मुझे ना सीरिसली कोई जोक नहीं बनाना तीन-चार दिन पहले मैंने जब यह वीडियो देगी ती मेरा तब से दिमाग घूम रहा था और यह विजे इस पर वीडियो बनानी है मुझे इसको रोस्ट करना और आज इससे दाद आप सीरिसली की आक्टिक में नहीं कर सकता तो इसी बाद पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं इतना छोटा है कि एडवेंचर पार्क में वह हैट वाली लाइन होती है जिससे नीचे वालों की टिकेट नहीं लगती तो उसमें आता है तो सामने वाले दूद के दाथ भी नहीं टूटे है तो इतना छोटा है कि अगर कल को मोधी जन संक्या करेंगे न देश की तूजे इंक्लूड भी नहीं करेंगे क्योंकि तू इतना चोट है कि अगर मैं तुझे चार कतन दूर चले जाओंगा तो तू मुझे दिखाई भी नहीं देगा तू इतना चोट है और भाई वाला कान बंद है तेरा कुकुत्रिया अब आए तूमस बात की घहराई को समध रहे होगा कि ये वीडियो के थूरू कितना गलत मेसेज पोट्रे हो रहा है वो बच्चे क्या सीख रहे है कि बेटा प्रपोस करो नहीं भी होगा तो लड़की को उठा के ले जाना और बाकी कुछ हो जाए तो वो तेको क्या रहा है आ ऐसी चीजे सीखेंगे बच्चे और वाट सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि क्यामरा के पीछे इनके माबापी खड़े होगे इनसी हरकते करवा रहे होंगे वह तो सोच रहे हमने स्क्रिप्ट के नाम पर भाई कोमेडी कर दिया हा पर भाई जो बच्चों के दिमाग प बच्चों को नहीं वह जो क्यामरा के पीछे खड़े होके रिकॉर्ड कर रहे है जिन्होंने इनको यह वाहियाद सी स्क्रिप्ट दिया बच्ची है तू अभी अब तो भी तो बच्चा है धन्से पैता तो ले खुद 11 साल 6 महीने का हो गया तो 11 साल 4 महीने वाली छोटी अब नहीं पर मेरी गल्फंड मेरी गल्फंड है और महीं प्यार बहुत प्रेंड जो अज मैंगा आज मर जाओंगा मैं यह भी मिस्तों याँ यही जोक सुनने के लिए तो जिंदा ताव है अज तक हो गाइज को मेड़ी हो गई को मेड़ी दो यह के बच्चों के जोक मैं अपनी वीडियो की बात नहीं कर रहा था इनकी बात कर रहा था वह बत अले के जोक मेरे भी दो यह वाले है तो यह मिला रही आई आटमीना कभी कबार बहुत मजबूर हो जाता है जीजु आये थे जीजु आये थे जीजु आये थे गाई पहले यही निब्बिया वाले दे वाले दिन अपने निब्बो के लिए प्यार महबत वाली कसमे खाती है जीजु आये थे बाद यही निब्बिया सोशल मीडिया पर टूडा हात्रबार्णा था के जोनि सीती गड़े चांड। काचा बादम कामर बाचे काचे काचे काचा मजा नहीं आ रहा है लो सालो इसेके लिए वीडियो पर क्लिक है था न तुमने देख लो बादं बादं दादा काचा बादं अमर गंडीके बू-बू अज आधा मकलो कच्या न चाल्षा बादंग can अख़हो एक दिख़ा दिया यह तो लोगने बीना है अरवा रहा कर्या जो किम्शे भार सब्सके फैंज योट जोडी सिटी घूड़े बंद करो हाथ जोड के मैं मुझे माफ कीजिएगा कच्च बदाम वाले मुझे पे क्लेम ना मार दे इसलिए मैं उनका गाना नहीं यूज कर पाया तो मैंने अपनी बहुत ही मदूर आवाज आपको सनाई मैं इसलिए करके दिखाया क्योंकि मैं अपने फेवरेट मिश्टर फैजु जीरो शेवन के सम्मान में कुछ करना चाहता था और यह वीडियो देखने के बाद मैं वस्याइग बोलना चाहूंगा के अब बहुत पहले यह वीडियो देखी थी बिफोर दिस वीडियो बिकेम वाइरल लेकिन तब है मुझे लगा था के ठीक है normal सा dance है कि कंचा हां बड़ी दान्स कर रहे है तरह को ना समझ आएगी वही क्या है इसमें मेरी क्या बड़िय। मुझे कुछ समझ भी हाता। मैं हुँ एक शरीफ लॉण दा but weers को सनुने देखता ौ है नजरीय से 99% social media के लोग देखते हैं जब उलोग ने इस वीडियो को देखा तो उन्होंने इस नजरीय से देखा कि मेरा नजरीयों नजरीय से देखने पाया जिस वज़े से इस वीडियो पर इतने व्यूज आ गया जिसको देख आए वस लाइक अशन कुछ जाना नहीं हो गय लोग सबस्टाइब और लोग सब्सक्राइब अब अब हम ता था यूज इस घेले को एक शरीफ लोड़ा मैं कभी वीडियो को उस नजरीय से नहीं साओ था तुम क्या इतने खुश हो रहे हो इसके बाद भी तुम से कोई नी पटने वाली मेरी पूरी के पूरी इंस्टाग्राम की प्रोफाइल जो है रिल्स ला सेक्शन इन वाली रिल्स से भर गया और उसके बाद जब मैंने इन वाली रिल्स को ब्लॉक करना शुरू कर दिया तब येवाली रिल्स उतने रिल्स लगत inadequभ तो एकथम से बीदिल्रों वाली रिल्स घुली बारो चंद तक राह बनादे बोलता था चंतकडा चंतकडा बोलता रहता था बैए मेरेको पता ही नी था लेकिन दे उसके बाद मैं इतनी बार सुलिया दना आ वस लेक भाई अभी तो मेरे को जानना पड़ेगा ने इस गाने के लेरिक्स यह तो अब मुझे समझाया कि अच्छा च मैं इतना सुन लिया है इतना सुन लिया है ना के अभी बंद करो हाथ जोर के जॉनी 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 एट पापा इटिंग शुगर नो पापा तेलिंग लाइस नो पापा ओबन यॉर माल वा क्या स्किल्द है वैल बिंदूर लगाने की पड़िया बेटी जबी तरह वक्त आ मैं सिंदूर लगाने के लिए तभी सबसे पहले भागेगे कि ना मैं नहीं लगांगे सिंदूर नहीं लगाती है मैं एक्चुली में बहुत ज्यादा कंफ्यूज दू क्या पढ़िया आजकल के बच्चों को इतनी कम एज में यार बड़ा होने की तुम बड़ा होके क्या बड़ा होके क्या बनो अपना घर बस आएंगे खाएंगे पीएंगे बीबी राखेंगे रुटा करेंगे दो तीन बच्चा करना है तुमको है ना तब बच्चा ना कर अपता का युर सही हम रहाग आएम जस्ट आक्चुली में स्टंड के यह बच्चा यार किंडर बच्पना तो जी लो अपना अच्छे से आर वायर यू गाइस दिस्ट्रॉइंगे और ओन चाइल्डों अम लोग हम लोग ने भाग के साधी कर लिए हमें बहुत तकलिफ हो रही है अभी कर्फ्यू भी लग चुका है मोधी जी यह क्या हो रहा है हम लोग कहा जाए अब आ बच्छादी कर ले कुछ भी ओधी आज गर्मी नहीं पड़ रही है कच्छा नहीं तुम्हारे भाई पिशाब लग जया है मोधी जी आज हमको प्रेशर नहीं आ रहे है बड़ाई-बड़ाई कर लेता जिंदगी में कुछ बन जाता उसके पाद शादी कर लेता बट नहीं हमने दी हा कसम होंगे तेरे हम सनम बेशक 15 साल की ही उमर क्यों ना हो ले जाएंगे तुझे भगा के यह मैंने अन्द स्पॉट कुछ भी गानागा दिया और मांग में सिंदूर लगा दिया जब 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 another valentine's here another valentine's slash karcha badam slash whatever social media roast make sure to like the video I'll see you guys in the next video तब तक के लिए thanks for watching